हेलो एवरीवन, प्रीवियस लेक्चर में अगर आपको याद हो तो बेटा मैंने होमवर्क दिया था एंड आई होप आप सब लोगों ने इसको अटेम्प्ट किया होगा। अब मैं आपको फटाफट से इसकी सोल्यूशन बना के देता हूँ। तो हमारे को करना क्या है, इंसर्शन करनी है after a given node having value 5। तो Linked list में ही कहीं हमारे पास नोड होगी जिसकी वैल्यू 5 होगी, उसके पीछे हमारे को एक नई नोड डालनी है और मैंने उस नई नोड की वैल्यू नहीं दी है। Let us suppose we take the value as 2, ठीक है। तो we want to insert a node having value 2 after node having value 5, that is the basic question. मैंने लिखा नहीं है, प्लीज आप अपने हिसाब से लिख लेना, just to save the time, मैं नहीं लिख रहा इसको, ठीक है। तो we want to insert a node having value 2 after a node having value 5, ठीक है, that is the basic question. चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। तो करना क्या होगा, सबसे पहली बात मैं, मैं इस क्वेश्चन में ना आपको बिल्कुल बेसिक से सारा कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा ताकि आपको दिक्कत कभी ना आए, है ना। कुछ कुछ बातें हैं जो मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में स्किप कर रखी हैं, उनको भी मैं आज के लेक्चर में कवर अप करूंगा। तो सबसे पहला काम बेटा क्या होगा, हमारे को ये, अ, 5 नोड वाली वैल्यू तक पहुंचना तो होगा ना, मतलब जिस भी नोड की वैल्यू 5 है वहां तक पहले पहुंचो तो सही। तो वही बात है, हम तो फंक्शन की हेल्प से सारा काम कर रहे हैं, मैंने आपको बताया था क्वेश्चन भी वैसे ही आएंगे, तो हम बना लेते हैं एक function. So let us suppose, uh, let us suppose we say insert, insert after, मैं ये नाम रख देता हूँ फंक्शन का, ठीक है। अच्छा, अब उसके अंदर क्या क्या होना चाहिए बेटा, एक होगा स्ट्रक्ट नोड स्टार पी, है ना, क्यों, क्योंकि ऊपर मेन, अब मैं बार बार मेन नहीं बनाऊंगा, मैंने लास्ट लेक्चर में भी बोला था, तो मेन में आपने यहाँ से ये हेड पास कर दिया होगा, ठीक है ना। तो हेड, हेड जो भी होगा, मतलब वो, वो पी में आ जाएगा, है ना, मतलब पी वही बात है, जहाँ पे हेड पॉइंट कर रहा होगा वहीं पे ही पी पॉइंट कर रहा होगा, है ना। तो जैसे ये समझ लो, ये, ये हमारा हो गया हेड, ये हेड हो गया, और इस लोग ये जो नोड है उसका एड्रेस 1000 है, तो हेड में 1000 था, और जैसे ही आपने ये <clears throat> इंसर्ट आफ्टर फंक्शन कॉल किया होगा मेन में, ठीक है, वॉइड मेन, समझ रहे हो ना, इंसर्ट आफ्टर आपने कॉल किया होगा हेड, ये पी में आ गया होगा, तो मतलब पी नाम का पॉइंटर भी इसी, आ, नोड को पॉइंट करने लग गया होगा। फिलहाल ये सिनेरियो हमारे पास बन चुका है। अब करना क्या है तुम्हारे को, अच्छा अब <clears throat> एक वैल्यू, एक नई नोड डालनी है जिसकी वैल्यू 2 है, है ना। तो आप ऐसे भी कर सकते थे, यहाँ से 5 और यहाँ से 2 पास कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे वही बात है, एक इंटीजर ले लेंगे हम x और दूसरा ले लेंगे इसे इंटीजर y। तो आप इसको जनरलाइज भी कर सकते थे कि, अ, हैविंग वैल्यू x है, एक नोड की वैल्यू x है और उसके पीछे हमारे को एक एक नोड जिसकी वैल्यू y है वो डालनी है, तो यहाँ से x y आप पास कर सकते थे एंड सो ऑन। फालतू की बात है, प्लीज वो सब आप अपने आप कर सकते हो, मैं यहाँ पे बार बार चीजों को एक्सप्लेन नहीं करूंगा। तो बस मोटी मोटी बात क्या है कि x के अंदर 5 आ गया, y के अंदर 2 आ चुका है। चलो अब आगे शुरू हो जाओ फटाफट। अब हमारे को करना है क्या ये बताओ जरा मुझे। <clears throat> तो p की हेल्प से हम एक एक करके आगे आगे बढ़ते जाएंगे जब तक 5 ना मिल जाए।
तो पाँच कब मिलेगा, मतलब P, ये क्या है, पाँच क्या है, वैल्यू है ना, तो मतलब P को हमारे को यहाँ पे फिर इधर आएगा, धीरे धीरे करके हम आगे आगे शिफ्ट करते करते यहाँ पे लेकर के आएँगे। मतलब जब तक P की वैल्यू फाइव नहीं हो जाती तब तक हम आगे आगे बढ़ते जाएँगे, है ना। तो हम अल्टीमेटली क्या कहना चाहते हैं, while P val is not equal to five, P is equal to P का नेक्स्ट। ऑफ कोर्स बहुत कुछ करना है मैंने अभी, मैं धीरे धीरे आपको एक्सप्लेन करूँगा, एकदम पूरा बड़ा प्रोग्राम बना दूँगा तो आप बड़े कंफ्यूज हो जाओगे और आपको बड़ी टेंशन आएगी कि सर आप इतना सब कुछ कैसे सोच रहे हो, हमारे को तो सोचना नहीं आ रहा एंड सो ऑन। तो स्लोली स्लोली करेंगे और वही जैसे स्लोली स्लोली मैं आपको बताऊँगा, जो जो स्टेप्स मैं आपको बताऊँगा उन्हीं उन्हीं स्टेप्स पे GATE में क्वेश्चन भी आते हैं, तो बहुत ध्यान से करना। हाँ जी, तो सबसे पहले मैंने काम ये करा, while p val is not equal to five, p is equal to p का नेक्स्ट। तो मैं आगे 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 बढ़ता जाऊँगा और जब तक p की वैल्यू फाइव नहीं मिल जाती मैं हाँ, आगे आगे बढ़ता जाऊँगा। तो यहाँ पे सपोज कर लो पी आकर के खड़ा हो जाएगा, है ना। तो ये लूप कब टूटेगी, जब पी की वैल्यू फाइव मिल जाएगी, तो पी यहाँ पे आकर के खड़ा हो चुका है, ठीक है जी। अच्छा, अब हमारे को क्या करना है, अब हमारे को एक नई नोड बनानी है, है ना। तो नोड बनाने का तरीका हमारे को आता है, तो हम क्या करेंगे, struct node star P one that is equal to struct node star malloc size of struct node. I think ये सब बातें मैं आपको बहुत बार पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो मेरे ख्याल से मुझे बार बार बोलने की जरूरत नहीं है। Struct node star P one that is equal to struct node star malloc size of struct node, ठीक है जी। ये करते ही हमारे पास एक नई नोड बन चुकी है, ये नोड बन चुकी है पिंक वाली, और पी वन नाम का पॉइंटर इसको पॉइंट भी कर रहा है, ठीक है। तो अब आपको करना है क्या है बेटा, अगर आपने सीधा बोल दिया कि ये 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 फील्ड क्या है, पी का नेक्स्ट है ना, तो अगर आपने सीधा बोल दिया पी का next is equal to P one, तो अल्टीमेटली ये सारी की सारी नोड्स उड़ जाएँगी। और मैंने आपको एक लाख एक बार समझाया बेटा, जिस भी नोड के लिए सिर्फ एक पॉइंटर है आपने उसको बदल दिया तो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे, वो काम करना ही नहीं है। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बहुत बार बताया था, रूल ध्यान रखना है। तो अब इस नोड के लिए सिर्फ एकमात्र ये पॉइंटर था, मैं उसको चेंज कर दूँगा तो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाऊँगा। तो सबसे पहले क्या करना चाहिए था आपको, पी वन के नेक्स्ट में ये डालना चाहिए था, है ना। ऑफकोर्स आप अभी तक समझ पा रहे होगे अभी तक चल क्या रहा है, ये तो क्वेश्चन मैंने ऐसे दिया हुआ था, अभी तक फिलहाल ये ये हुआ मेरे पास, है ना, पी वन एक नई नोड को पॉइंट कर रहा है। अब अगर आपने सीधा पी पी के नेक्स्ट, ये क्या हो गया, ये वाला, ये क्या है, पी का नेक्स्ट, पी के नेक्स्ट में अगर आपने ये कर दिया तो अल्टीमेटली ये उड़ गया ना, ये उड़ गया तो फिर पूरी आगे की Linked list सारी उड़ जाएगी, जो कि बहुत बड़ी मुसीबत हो जाएगी। वो काम तो हमारे को करना नहीं है। और ये बेसिक बातें मैं आपको पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ, है ना, क्योंकि इस नोड तक पहुँचने का एकमात्र तरीका था ये पॉइंटर, अगर आपने इसको बदल दिया तो बहुत बड़ी मुसीबत हो जाएगी। क्या किया जाए, वेरी वेरी इजी, ये पॉइंटर तो अभी खाली है ना, तो इसको पहले इधर पॉइंट कराओ ताकि ये दोनों पॉइंटर इस नोड के लिए हो जाए। अब मैं सेफली इसको चेंज कर सकता हूँ। तो सबसे पहले हमारे को क्या काम करना चाहिए था, P1 का next that is equal to, ये क्या है बेटा, इस नोड का एड्रेस कहाँ से निकलेगा, ऑफ कोर्स P के नेक्स्ट से निकलेगा, है ना, क्योंकि P का नेक्स्ट जो है वो इसी नोड का पॉइंटर है। तो अल्टीमेटली हम क्या कहेंगे, P1 का next that is equal to P का नेक्स्ट। बोलो बेटा, इसमें किसी को डाउट आ रहा है? P का जो नेक्स्ट है वो सपोज कर लो ये इसका एड्रेस 4000 है, तो ये यहाँ पे 4000 ही तो रखा हुआ है ना, तो इसका मतलब क्या होगा, P1 का नेक्स्ट वही 4000 पे चला जाए ना, तो वही हमने कर दिया, कोई टेंशन की बात नहीं है। अब P और P का नेक्स्ट और P1 का नेक्स्ट दोनों के दोनों एक ही नोड को पॉइंट कर रहे हैं, दैट इज 4000। अब मैं क्या करूंगा, बस ये P का जो नेक्स्ट था उसको मैं P1 पे शिफ्ट कर दूंगा, हो गया काम खत्म, है ना? तो P का नेक्स्ट, P का next that is equal to P1, बस दैट्स इट, हमारा काम खत्म। ठीक है, हमने नोड इंसर्ट कर दी, सारा काम एकदम फर्स्ट क्लास हो चुका है। अच्छा, अब आप जरा मुझे बताओ, क्या ये प्रोग्राम ठीक है या इसमें कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ है एंड सो ऑन। तो स्टेप बाय स्टेप हम एक, एकदम चलाएंगे इस प्रोग्राम को, ताकि हमारे कंसेप्ट एकदम बढ़िया तरीके से क्लियर रहे। फिलहाल हमारे को लग रहा है बिल्कुल ठीक है, लेकिन वही चीज है, पेपर में इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे और आपको तंग करेंगे। तो आपको लगता है कि ये बिल्कुल फर्स्ट क्लास इंसर्शन करेगा, लेकिन सपोज करो Linked list में अगर एक भी नोड ना हुई तो Linked list बिल्कुल खाली है, तो इसका मतलब जो हेड, हेड था वो नल था, और पी में भी वही बात है, नल आ गई है ना। और आप क्या कह रहे हो, पी वेल, तो नल की वैल्यू निकालने की कोशिश करो, नल पे वैल्यू भाई कुछ है ही नहीं, तो वही बात है, सेगमेंटेशन फॉल्ट एरर आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या बोलूंगा, प्रोग्राम में एरर क्या आएगा, if link list is empty. मैं इसको कोई और रंग से लिख के दिखाऊं, या चलो ये इस कलर से लिखते हैं। हाँ जी, क्या लिखेंगे, if link list is empty then above program, then above program will give segmentation fault. ठीक है, ये above, uh, you can say function लिख दो, क्योंकि हमने एक सिंपल फंक्शन ही बनाया है। If link list is empty then above function will give segmentation fault, ये एकदम ठीक हो जाएगी स्टेटमेंट। ऐसे क्वेश्चन आएंगे GATE में, है ना, और आप देखते ही बताओगे भाई सेगमेंटेशन फॉल्ट पता कैसे लगा कि अगर Linked list मेरी एम्प्टी होएगी तो हेड ऑफ कोर्स नल पे पॉइंट कर, नल होगा, नल पे पॉइंट क्या करोगा, हेड विल बी नल, मतलब इट इज पॉइंटिंग नोवेयर। याद करो नल पॉइंटर, सब चीजें मैंने आपको सी लैंग्वेज में बता रखी है, मतलब कहीं पॉइंट नहीं कर रहा, हेड इज नल, तो अल्टीमेटली पी में भी नल आ गया। तो अब आप क्या करना चाहते हो, while P value is not equal to 5, बेटा नल पे वैल्यू कैसे देखोगे आप, डी रेफरेंस कैसे करोगे उसको, फंस गया। तो इसका मतलब यहीं से ही सेगमेंटेशन फॉल्ट आया है। और ये लाइन नंबर भी दे देगा GATE में कि line number 1, line number 2 and so on, ऐसे बोल देगा, लाइन नंबर 1 ऐसे लिख देगा, ये लाइन नंबर 2, ये लाइन नंबर 3 बोलेगा, line number 1 will cause segmentation fault if link list is empty. आप बोलोगे हाँ जी बात बिल्कुल ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा कि कैसे क्वेश्चन आएंगे GATE एग्जाम में Linked list से रिलेटेड, पता लग गया। अच्छा जी, तो अब इस सेगमेंटेशन फॉल्ट को कैसे उड़ाएं, वो हमारी टेंशन है, तो मैं उसको भी अब रिलीव करता हूँ। तो देखो कुछ नहीं है, मैं इसी स्लाइड की कॉपी बना लेता हूँ और फिर मैं आपको समझाता हूँ। ठीक है, तो let me copy this slide and paste it. हाँ, अब मैं यहाँ पे आपके साथ बात करूंगा। तो ये हटाते हैं, लाइन नंबर भी हटाओ, और अब यहाँ पे बात करते हैं। तो सबसे पहले ऑफ कोर्स आपको बिल्कुल ये while p val is not equal to five यही सबसे बड़ी टेंशन पैदा कर रहा था ना, तो इसी से ऊपर पहले चेक कर लो ना कि पी एम्प्टी तो नहीं है, है ना, मतलब पी पी नल तो नहीं है। अगर पी नल होगा तो हम बोल देंगे कि link list has no element, है ना। तो हम क्या बोलेंगे, if p double is equal to null, ठीक है। जैसे आपने ये ये वॉइड मेन से ये फंक्शन आपने कॉल किया था तो कंट्रोल हमारा फंक्शन में आ गया और पी में क्या आ गया, जहां पे हेड था वहीं पे पी हो गया। तो अगर हेड में नल था तो पी में भी नल होगा। तो अल्टीमेटली हम क्या कहेंगे, if p double is equal to null, तो आप क्या बोलोगे, प्रिंटफ में लिख लेना link list empty, link list empty, hence we can't insert node. भाई पांच के बाद डालनी थी तो पांच मिले नहीं तो मैं डालूं कहाँ, एम्प्टी है Linked List, तो link list empty, hence we can't insert node, ये लिख करके हम लोग भाग जाएंगे, ठीक है। और फिर ये वाला पूरा जो पार्ट होगा ये एल्स में आ जाएगा बेटा, ये इफ हो गया, if p is equal to null and on, और ये हब एल्स में आ जाएगा। अब जरा मुझे समझाओ, अब ये ठीक ठाक है या अभी भी गड़बड़ है? ठीक है, तो अब देखो मैं अब आपको ध्यान से और समझाता हूँ। अभी फिलहाल सब कुछ ठीक ठाक लग रहा होगा आपको कि हाँ जी ये ये Linked List एम्प्टी वाली टेंशन खत्म होगी। अब सपोज करो, अब वही बात है, मैंने बोल दिया कि पांच नोड वाली वैल्यू, मतलब पांच नोड वाली, पांच वैल्यू वाली नोड, सॉरी फॉर that, पांच वैल्यू वाली नोड हमारे को मिली। मैंने यहाँ पे ये इम्प्लिसिट एग्जम्पशन मानी हुई है, क्योंकि मैंने क्या कहा, while p value is not equal to five, p is equal to p का नेक्स्ट। मैं आगे आगे बढ़ता जा रहा था एंड सो जैसी पी की वैल्यू पांच मिलती थी तो हम लूप से बाहर आ जाते थे और फिर ये कहानी कर देते थे अपनी, है ना। I hope आप समझ पा रहे होगे, हमने इंसर्शन कर दी। बट what if पांच वैल्यू वाली नोड मिली नहीं तो वो हमने यहाँ पे बात ही नहीं करी। तो अल्टीमेटली घूमते घूमते क्या होगा, आप यहाँ पे इस नोड में चल इस इस लूप में ध्यान लगाओ बस, है ना। P value not equal to five, पहली हमने देखा Linked List में, पहली नोड देखी नहीं मिली, फिर अगली, फिर अगली, फिर अगली, फिर अगली, चलते चलते बिल्कुल लास्ट में आगे मतलब नल पे हो गए, है ना। क्यों? क्योंकि जब बिल्कुल लास्ट नोड होगी, लास्ट नोड के नेक्स्ट में क्या रखा हुआ होगा, नल, और फिर आप बोलोगे p is equal to p का नेक्स्ट, तो अल्टीमेटली हम नल पे आकर के खड़े हो जाएंगे। मतलब वही बात है, समझाने के लिए बोलता हूँ, एक्चुअली नल मीन्स नथिंग। ये बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ये देखो बेटा, आपने ये सबसे पहले पी इधर पॉइंट कर रहा होगा, फिर पी इधर आएगा, क्योंकि आपने क्या बोला, p is equal to p का नेक्स्ट। फिर आपने चेक किया, ये समझ में आ रही है ना लूप कैसे चल रही है बेटा? ये देखो, सबसे पहले आपने यहाँ पे देखा while p value is not equal to five, initially p यहाँ पे खड़ा होगा। सपोज कर लो यहाँ पे वैल्यू सिक्स थी, तो आपने बोला six is not equal to five, तो इसने क्या बोला, p is equal to p का नेक्स्ट। तो अल्टीमेटली ये ये नेक्स्ट होगा, जहां पे भी पॉइंट कर रहा होगा तो पी यहाँ पे आकर के खड़ा हो जाएगा। फिर ऐसे चलते चलते आप यहाँ पे आकर खड़े हो जाएगा। अब अल्टीमेटली ये सपोज करो लास्ट नोड है, फिर यहाँ पे आया और यहाँ पे नल है, है ना, नथिंग, तो फिर अल्टीमेटली पी इधर आएगा, मतलब नोवेयर, है ना, मतलब फाइनली पी के अंदर क्या आ चुका है, नल आ चुका है, मैं ऐसे बोलूंगा।
पी में नल आ चुका होगा क्योंकि पी इक्वल टू पी का नेक्स्ट करोगे, पी का नेक्स्ट नल था तो अल्टीमेटली पी में नल आ गया। अब आप ऊपर लूप में जाकर के क्या चेक कर रहे हो, नल की वैल्यू नॉट इक्वल टू फाइव, फिर वो बात रेफरेंस, फिर वो बात सेगमेंटेशन फॉल्ट। यही यह है, मैं बार बार बताता हूँ बेटा, बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस ये सब आपको करने आने चाहिए, नहीं करने आएँगे तो फिर आप Linked List के प्रोग्राम्स नहीं सॉल्व कर पाओगे पेपर में, ठीक है। हाँ जी, तो अल्टीमेटली हमारे को क्या समझ में आया, फिर मैं यहाँ पे क्या बोलूंगा, एरर, एरर क्या आएगा बेटा, segmentation fault, segmentation fault if, uh, linked list does not contain, does not contain node having value 5, ठीक है। तो, uh, if linked list is, ऐसे मैं लिखता हूँ, if linked list is not empty, proper लिखो, if linked list is not empty, क्योंकि empty होगी तो फिर तो हम वहीं से भाग गए ना, empty में भी तो पांच नोड वाली, uh, पांच वैल्यू वाली नोड नहीं मिली थी, है ना, तो, तो इसलिए ऐसे लिखो ढंग से, प्रॉपर लिखो, uh, segmentation fault if linked list is not empty and it does not contain node having value 5। ये ढंग से लिख लेना बेटा प्लीज, है ना, मैं थोड़ा गंदा सा लिखता हूँ, आप इसको अच्छे से लिख लेना। मैं बार बार बोल रहा हूँ, मेरे बोलने पे ध्यान लगाओ, मेरी राइटिंग पे ध्यान मत लगाओ, नहीं तो आपको चीजें समझ नहीं आएंगी। और मैं स्लो स्लो लिखूंगा तो फिर क्लास का फ्लो टूटेगा और आपको लगेगा कि सर बहुत स्लो पढ़ा रहे हो, है ना, तो वो मैं नहीं चाहता। देखो एरर क्या आएगा, segmentation fault if link list is not empty and it does not contain node having value 5। I hope आप समझ पा रहे हो। इसको लिख लेना बेटा पॉज करके लेक्चर को, ठीक है। हाँ जी, तो अल्टीमेटली ये प्रॉब्लम है। और कौन सी लाइन पे आ रही है, मैं लाइन नंबर लिख देता हूँ, लाइन नंबर 1 में प्रॉब्लम है, तो मैं बोल दूंगा एट लाइन 1। गेट, गेट में ऐसे आते हैं, है ना, लाइन नंबर दे दे करके आपसे पूछते हैं कि इस लाइन में ये प्रॉब्लम है, इस लाइन में ये प्रॉब्लम है, एंड सो ऑन। बात पकड़ में आ गई। तो अब इसको कैसे सॉर्ट सॉर्ट आउट करूं, आता हूं अगली स्लाइड पे, इसी की कॉपी बनाता हूँ, ठीक है, इसी की कॉपी बनाता हूँ और ठीक करने की कोशिश करता हूँ। कॉपी स्लाइड पेस्ट, हाँ जी, आप बोलो बेटा कैसे सॉर्ट आउट करें। तो अल्टीमेटली मेरे को किसी तरीके से ये पता लगना चाहिए कि मैं आखिरी नोड पे आ चुका हूँ और उसके आगे बढ़ूंगा तो मैं फंस जाऊंगा, है ना। या फिर ऐसे भी सोच सकते हो कि जब हमारे पास चलते चलते पी की वैल्यू नल हो जाएगी, इसका मतलब क्या होगा, हमारी Linked List खत्म हो चुकी है और हमारे को आगे नहीं बढ़ना, है ना, और फिर वो सेगमेंटेशन फॉल्ट से हम बच जाएंगे। हुआ क्या था अल्टीमेटली, जब आप लास्ट नोड पे खड़े थे तो उसके नेक्स्ट में नल था, तो आपने क्या बोला, P is equal to P का नेक्स्ट, तो अल्टीमेटली पी यहाँ पे आकर के खड़ा हो गया और ये क्या था, नल, मतलब नथिंग। ये सिर्फ समझाने के लिए बताता हूँ, नल मीन्स नथिंग, है ना, तो मतलब कोई मेमोरी लोकेशन है ही नहीं, it is pointing nowhere, null pointer वाली बात। हाँ जी, तो अल्टीमेटली क्या हुआ, P is equal to P का नेक्स्ट करा तो हम अल्टीमेटली नल पे आ गए। अच्छा, अब मैं क्या कर रहा था, फिर नल पे वैल्यू वो प्रॉब्लम हो रही थी, तो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट क्या होगा बेटा, ऑफ कोर्स आपको चेक करना चाहिए था क्या, P should not be equal to null, है ना, इसी लूप के अंदर चेक करना चाहिए था कि Linked List खाली तो नहीं होगी, ये भी तो चेक करना था। तो, अ, P, uh, P should not be equal to null. अब मजा दूं, मजा दूं, मजा देखो बेटा क्या आएगा। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलेंगे कि सर ऐसे करते हैं ना, इस पे है ना, थोड़ा बड़ा करता हूँ, हाँ जी, अब बोलोगे कि सर इसी में ही हम क्या करते हैं, यही लिख दो, and and p should not be equal to null, ऐसे लिख दो, हो गया काम खत्म। फंस गया। क्यों फंस गया? क्योंकि बेटा देखो ये एंड करके लिखा हुआ है ना, ऑफ कोर्स कंपाइलर पहले इसको चलाएगा, फिर इसके उसके बाद इसको चलाएगा, है ना। तो p is equal to p का नेक्स्ट आपने कर दिया, तो अब जैसे ही पहले वो ऊपर जाएगा, मतलब कंट्रोल ऊपर जाएगा, तो देखेगा p value not equal to five, of course फिर वो नल होगा, फिर नल की वैल्यू फाइव चेक करने की कोशिश करोगे, जो कि फिर फंस जाओगे। तो that is very big problem. तो इसका मतलब क्या होगा, सबसे पहले p not equal to null को इधर करो और इसको इधर करो, है ना। तो ये ध्यान रखना है बेटा, है ना। हाँ जी, तो इसको रखो इधर और इसको रखो इधर, है ना। ये फिर compiler will create very big problem for you ना। तो इसका मतलब p नल को इधर करेंगे, इसको इधर करेंगे और इसको इधर करेंगे। अब एकदम ठीक है। While p is not equal to null, मतलब सबसे पहले आप चेक करोगे कि p नल तो नहीं है। अगर नल होगा तो फिर एंड है ना, ये शॉर्ट सर्किटिंग चलती थी, याद है आपको? अगर ये सब नहीं पता तो सी लैंग्वेज की प्लेलिस्ट देखो, वहां पे मैंने बता रखा है एंड है ना, ये एंड ऑपरेशन है, तो अगर एक भी फॉल्स हुआ तो दूसरा चेक ही क्यों करना है, क्योंकि false and something is false only always. तो इसलिए लूप तोड़ के आप सीधा बाहर आ जाओगे, आगे आप चेक करने नहीं जाओगे। तो इसलिए हमारे को सबसे पहले ये लिखना चाहिए था p is not equal to null, और उसके बाद चेक करना चाहिए था p value is not equal to five. अगर आप इनको उल्टा रखोगे तो बहुत बुरे फंस जाओगे। आई होप आप समझ पा रहे होगे। प्लीज इसको लिख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, क्वेश्चन आ सकते हैं और आपको फंसा सकते हैं वहां पे। तो सबसे पहले क्या लिखना चाहिए था, p is not equal to null, और उसके बाद क्या लिखना चाहिए था, p value is not equal to five. उल्टा करोगे तो खुद फंस जाओगे, क्योंकि अगर जैसे ही p is equal to p का नेक्स्ट करोगे, जैसे ही p में नल आएगा तो अल्टीमेटली फिर वही बात है, नल पे वैल्यू चेक करने की कोशिश करोगे और उसके बाद देखोगे p is not equal to null, वो फिर क्या फायदा, सेगमेंटेशन फॉल्ट तो हो ही चुका होगा ना। तो इसलिए इन, इनकी पोजीशन ध्यान रखना बेटा, पहले ये फिर ये। मैंने काफी बार बोल दिया, आपको समझ आ चुका होगा। चलो अब एटलीस्ट इससे तो बचे हम कि सेगमेंटेशन फॉल्ट हमारे पास नहीं आएगा, है ना। तो अल्टीमेटली अगर पांच ना भी हुआ तो अल्टीमेटली हम क्या करेंगे, लिंक लिस्ट में ये देखो बेटा, पांच अगर मेरे को नहीं भी मिलता तो हम चलते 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 आगे बढ़ते जाएंगे, और जब लास्ट में हमारे पास आ, कुछ नहीं होगा, जब लिंक लिस्ट हमारी खत्म हो जाएगी तो फिर हम लूप से बाहर आ जाएंगे, हमारा सेगमेंटेशन फॉल्ट तो नहीं आया। लेकिन अल्टीमेटली फिर यहाँ पे आप फिर फंस जाओगे, है ना। तो फिर क्या कर रहे हो, यहाँ पे आपने नई नोड तैयार कर ली थी और यहाँ पे पी वन नेक्स्ट और ये सब फिर कर रहे हो, तो वही बात है, पी में नल था तो पी फिर नेक्स्ट करोगे तो फिर सेगमेंटेशन फॉल्ट में फंस जाओगे, है ना। तो ऑफकोर्स अब सबसे बड़ी मुसीबत क्या है हमारे सामने, हमारे को ये नहीं पता कि हम लूप को तोड़ के आए कैसे हैं, मतलब p is equal to null के कारण लूप से बाहर आए हैं या p की value not equal to five के कारण हम लूप से बाहर आए हैं, हमारे को ये नहीं पता। तो अगर आप p value not equal to five से बाहर आए हो, मतलब इन द सेंस p की वैल्यू आपको फाइव मिली है, मतलब पांच वाली नोड मिली है, तब ये सारी कहानी करनी है बेटा। ये तीन स्टेप आपको तभी करने हैं, ये ये तीन स्टेप आपको तभी करने हैं, नहीं तो नहीं करने ना। बात समझ में आ रही है? अगर आपने अभी ऐसे प्रोग्राम छोड़ दिया तो फिर तुम फिर फिर फंस जाओगे, फिर वही बात है सेगमेंटेशन फॉल्ट।
है ना? तो क्यों सेगमेंटेशन फॉल्ट आएगा? क्योंकि फिर वो बात आप p is equal to ये p next करने की कोशिश करोगे और p में हमारे पास नल था, फिर नल का नेक्स्ट, फिर वो बात है dereference and so that will create problem for us, नहीं होगा। तो ठीक है, खैर मैं इसको इतना लंबा नहीं खींचता, बिल्कुल ऑब्वियस ही बात आप समझ पा रहे होगे। तो मैं पहले इस एरर एरर को हटाता हूँ यहाँ से, ठीक है, और ऊपर आकर के क्या करना पड़ेगा मेरे को, इन तीनों लाइनों को नीचे शिफ्ट करना पड़ेगा और यहाँ पे मेरे को चेकिंग करनी पड़ेगी कि मैं लूप से बाहर कैसे आया हूँ, या तो इसके कारण या इसके कारण, किसके कारण आया हूँ। तो मैं नीचे आकर के पहले लिखता हूँ कि if p val is not equal to five then sorry if p val is equal to five, है ना, if p val double is equal to five, है ना, क्योंकि लूप लूप से बाहर आया तो क्या पता पाँच निकला हो, तो आपको ये सारी कहानी करनी है। अब बताओ क्या ये बात ठीक है? कॉमन सेंस से सोचो, यही मजा है ना GATE का, है ना। इसलिए मैं कहता हूँ पूरा डीप में ढंग से चीजों को एनालाइज किया करो। अगर आपने ये कर दिया तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली फिर फंस गए। <laughs> क्यों फंस गए? क्योंकि हो सकता था अगर आप पी नल से बाहर आए थे, अगर पी की वैल्यू नल थी आप बाहर आए थे, तो फिर वही बात है नल पे वैल्यू चेक करो तो फिर वही सारी मुसीबत दोबारा ना शुरू हो गई, तो तुमने किया ही क्यों है सारा काम, फिर फंस गया। तो ये मत चेक करो। तो आपको क्या चेक करना चाहिए था, आपको उल्टा चलना चाहिए था। बात समझ में आ रही है? प्लीज ध्यान रखना, अभी भी आप सेगमेंटेशन फॉल्ट में फॉल्ट में अटकोगे, ये काम नहीं करना, है ना। तो हमारे को क्या करना चाहिए था, if p is equal to null तो आप बोल दो कि नोड नॉट फाउंड, और एल्स में जाकर के सारी कहानी करना। प्लीज बहुत ध्यान रखना, मैं बार बार बोल रहा हूँ तो आप फंस जाओगे, ये नहीं करना। तो क्या करना चाहिए था, इस पे काटा लगा दूँ, है ना, मैं लिख देता हूँ अगेन सेगमेंटेशन फॉल्ट, नीचे लिख देता हूँ again segmentation fault, again segmentation fault, ठीक है, एट लाइन टू, ये टू ला लेता हूँ इस पर, है ना। तो if node having value five not found, if node having value five not found, अगर वो नहीं मिली तो फिर सेगमेंटेशन फॉल्ट हो जाएगा। तो बढ़िया इलाज क्या होगा, दोबारा इसकी कॉपी बनाते हैं। हाँ जी, अब क्या करेंगे, हटाओ इसको यहाँ से, और ये काम नहीं करना बेटा आपको, आपको यहाँ बोलना चाहिए था p is equal to null, ठीक है, हाँ जी, तो आपको क्या बोलना चाहिए था, if p double is equal to null, तो अंदर आकर के लिखो printf node not found, बस लिख के छोड़ देना। ये जो आपको मैसेज प्रिंट करवाना हो करवाओ, मेरे को इससे कोई दिक्कत नहीं है। और एल्स में ये लिखो, मतलब नल नहीं था तो मतलब इससे आप बाहर आए हो, p value not equal to five, इसके कारण आप बाहर आए हो तो मतलब p की वैल्यू फाइव मिल चुकी है, वैल्यू मिल चुकी है, तब आपको सारी इंसर्शन करनी थी, तो एल्स में आपने ये कर दिया, ठीक है। अब ये एकदम फर्स्ट क्लास प्रोग्राम बना है। अब आप बताओ मुझे इसमें कहीं कोई दिक्कत लग रही है आपको, कोई परेशानी लग रही है? बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस करके देख लो, सपोज कर लो। अब देखो मैंने क्या क्या केसेस आपके साथ डिस्कस करा है। सबसे पहला केस एम्प्टी linked list, वो ये हैंडल कर लेगा।
एम्प्टी Linked list को हैंडल कर लेगा। दूसरा case, node having value five not found, having value five not found, उसको भी ये हैंडल कर लेगा। अच्छा, अब एक, एक वैसे देख लो कि सिर्फ एक मात्र नोड हो मेरे पास जिसकी वैल्यू पाँच हो, है ना, मतलब Linked list में है ही सिर्फ एक नोड जिसकी वैल्यू पाँच है, क्या उसको ये हैंडल कर पाती है कि नहीं कर पाती? जस्ट एज ए टेस्टिंग, यही चीज है बेटा, मतलब थोड़ा थोड़ा आपको केसेस बना बना के देखने पड़ेंगे। बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस में बार बार कह रहा हूँ, बिल्कुल बाउंड्रीज पे जाकर के देखा करो, सिर्फ एक मात्र नोड रखो जिसके अंदर वैल्यू पाँच है, है ना। अब क्या ये Linked list वाला प्रोग्राम उसको हैंडल कर पाएगा नहीं कर पाएगा, या Linked list वाला फंक्शन उसको हैंडल कर पाएगा या नहीं कर पाएगा? चेक करते हैं फटाफट। यही पाँच है, यहाँ पे नल है, हेड हमारे पास यहाँ पे पॉइंट करके बैठा होगा, तो जैसे ही आपने फंक्शन को कॉल किया होगा तो पी में यही आ गया होगा, है ना। पी में तो ये हजार मान लो, तो हेड में हजार आ गया, पी में भी वो चीजें हजार आ गया। जैसे मैं चेक कर रहा हूँ बिल्कुल वैसे पेपर में करना, शॉर्टकट नहीं लगाना, शॉर्टकट लगाओगे तो फिर फंस जाओगे। हाँ जी, तो हेड में हजार था, पी में भी हजार आ गया। अब आप सीधा आएगी इधर, आपने बोला सबसे पहले कि P is equal to null, क्या हजार नल के बराबर है? नहीं, छोड़ दो उसको। L P is not equal to null, हाँ जी ठीक है, हजार नल के बराबर नहीं है। और पी का वैल्यू पाँच है क्या? नहीं है। पी की वैल्यू, सॉरी पी की वैल्यू पाँच है, सॉरी फॉर दैट, पी की वैल्यू पाँच है, पाँच है ना। तो आप सीधा लूप तोड़ के बाहर आ गए। अब आपने बाहर आकर के देखा, इस, इस लूप से बाहर देखा कि P is equal to null नहीं है, तो आप सीधा बोलोगे struct node star P one और अपना वैल्यूज इंसर्ट करके आ जाओगे। वो तो है ही बढ़िया काम, वो आपको आता ही है, है ना। तो फिर वही बात है, पी वन का next is equal to P का नेक्स्ट, है ना। तो आपने पी वन करके एक, एक नई नोड बनाई है, let me show you that, है ना। इसमें सपोज करो दो हजार डाल लिया है और ये एक नई नोड बना ली है। अच्छा, उसमें मैं वैल्यू डालना भूल गया हूँ, सॉरी फॉर दैट, उसमें वैल्यू दो थी ना, वैल्यू दो थी तो मैं दो डालना भूल गया हूँ, कोई बात नहीं, आप डाल देते हैं, उसमें कुछ नहीं है। हाँ जी, तो मैं यहाँ पे नोड में वैल्यू डाल देता हूँ P one val is equal to two, ठीक है। हाँ जी, तो पी वन में दो आ गई। ये तो है ना स्टेप बाय स्टेप करने का, चीजें सारी याद आ जाती है जो भी हम बोल रहे थे। अच्छा जी, और उसके बाद फिर अब हम क्या करेंगे, और साथ साथ ये, हाँ अब ये हो गया। अच्छा जी, अब हम क्या करेंगे, पी वन का next is equal to P का नेक्स्ट, तो पी वन का next is equal to P का नेक्स्ट, पी का नेक्स्ट क्या है बेटा, नल है, तो यहाँ पे क्या आ गया, नल आ गया। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। अच्छा जी, उसके बाद फिर अब आपने क्या करा, पी का next is equal to P one, P का next is equal to P one, तो अल्टीमेटली ये इधर आ गया बस। तो पाँच वाली नोड के पीछे हमने एक नई नोड इंसर्ट कर दिया जिसकी वैल्यू दो है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास तरीके से। मतलब अगर सिर्फ अकेली नोड होती ये तो भी ये हैंडल कर रहा था। अच्छा, अब अगर अकेली नोड होती जिसमें वैल्यू पाँच ना होती, क्या उसको ये हैंडल कर पाता है program? Let me let me check it out, ठीक है, let me check it out. तो लेट अस सपोज हमारे पास एक नोड है, है ना, और उसमें वैल्यू दो है, तो क्या उसको हैंडल करता है ये? लेट मी डू इट, मजा आ जाएगा बेटा आपको, ये यही तो मजा है ना गेट में, ये मजा यही है, ऐसे ऐसे करके ही आपको टेस्टिंग वेस्टिंग करनी आनी चाहिए ढंग से कि सब कुछ काम ठीक ठाक चल रहा है या नहीं चल रहा है। हाँ जी, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैं मान लेता हूँ यहाँ पे वैल्यू से आठ रखी हुई थी, आठ, अच्छा जी, अब आओ, अब आओ आप चेक करने के लिए। तो अब आप क्या करेंगे, इसमें आठ रखा हुआ था तो अब हम क्या क्या बोलेंगे, ये p is equal to null null तो नहीं है है ना? क्यों? क्योंकि हमारे पास एक हेड जहाँ पॉइंट करा था वो तो लोकेशन हज़ार थी, हज़ार is not equal to null तो हमारी you can say link list तो आ, मतलब एम्प्टी नहीं है, तो हम ये काम तो करेंगे नहीं, सीधा एल्स में आएँगे। While p is not equal to null, हाँ जी बोलो भाई, क्या p is equal to null है? ना, p नल तो नहीं है, है ना, p नल तो नहीं है। अच्छा फिर आप बोलोगे क्या क्या p की value not equal to five है? हाँ जी बिल्कुल है ना, आठ है, आठ is not equal to five, बिल्कुल बात ठीक है। तो अल्टीमेटली हम क्या कहेंगे, p is equal to p का नेक्स्ट। बात समझ रहे हो, दोनों दोनों चीजें ट्रू हुई हैं, ये भी ट्रू हुआ है और ये भी ट्रू हुआ है। तो अल्टीमेटली हम क्या कहेंगे, p is equal to p का next, p is equal to p का नेक्स्ट करते ही आठ था यहाँ पे, है ना, तो ये भी एक बार ये सब हटा देता हूँ जस्ट टू शो यू। आठ था यहाँ पे, तो फिर अब अब हम p इधर आ गया, मतलब नल पे आ गया, है ना, p नल पे आ गया, p is equal to p का नेक्स्ट करते नल आ गया। तो अब क्या बोलोगे, while p is not equal to null, yes p is null, तो सीधा बाहर आएँगे, हम बोलेंगे if p is equal to null, yes, तो आप क्या बोलोगे, print f not node found, काम खत्म। तो अगर अकेली नोड थी जिसमें जो कि पाँच नहीं थी उसमें भी चल रहा है, अकेली नोड थी जिसमें पाँच था वो भी चल रहा है। अब ये फालतू की बातें मैं एक दो आपको होमवर्क में दे देता हूँ क्योंकि ये सब केसेस आपको आने चाहिए, है ना। तो जो पाँच नोड वाली वैल्यू है ना वो बिल्कुल लास्ट में है, देयर आर मल्टीपल नोड्स, और पाँच नोड वाली वैल्यू जो है, पाँच नोड, पाँच वैल्यू वाली नोड, सॉरी पाँच नोड वाली वैल्यू है, पाँच वैल्यू वाली नोड, ये मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ, आप अपने आप इसको समझ पा रहे होगे, टंग ट्विस्टर हो गया ये किस्म से, है ना। हाँ, तो पाँच वैल्यू वाली नोड लास्ट में जाकर के मिलती है मेरे को बिल्कुल Linked list के, तो क्या ये उस केस को हैंडल करेगी? ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये बिल्कुल परफेक्ट है, मैंने वैसे आपको बता दिया, बट एच डब्ल्यू में मैं क्या कह रहा हूँ, ऑफकोर्स हो जाएगा आपसे, बहुत इजी, कुछ भी नहीं है। आप वैसे मैं जब तक लिखूँगा आपका आंसर भी आ चुका होना चाहिए, और ठीक है वैसे हैंडल कर जाएगी, आप समझ पा रहे होगे ना, क्योंकि लास्ट नोड होगी अगर तो वही बात है, आखिरी में ना होगा और क्या होगा, हैंडल हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। बट फिर भी मैं लिख देता हूँ क्या, और करके देखना आपको, है ना, होमवर्क इसलिए दे रहा हूँ ताकि आप करके देखो इसको, कुछ Linked list में नोट्स बनाना और एक एक करके शिफ्ट करना एंड सो ऑन। हाँ जी, तो क्या होमवर्क है कि can this function handle linked list in which node having value 5 is at last, ये बताना है। अच्छा एक और बढ़िया सवाल दिमाग में आ रहा है, ये भी तो हो सकता था कि पाँच, मैंने बोला पाँच के बाद डालना है तो मल्टीपल पाँच होते हैं, if you have multiple five तो क्या करेगा ये, है ना, कहाँ पे इंसर्ट करेगा? ऑफ कोर्स आप समझ पा रहे होगे पहला पाँच, जो भी पहला पाँच नजर आएगा इसको, क्योंकि हम आगे तो बढ़ रहे हैं ना, हम तो सीक्वेंस में आगे आगे बढ़ते चले जा रहे थे, पीसी आगे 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 बढ़ते चले जा रहे थे, जैसे ही पाँच मिलते हैं हम वहाँ पे इंसर्शन करवा देते हैं। तो अगर मल्टीपल फाइव होंगे हमारे पास Linked list के अंदर, तो पहला पाँच जो भी नजर आता है वहाँ पे ये करके आ जाता है।
तो if multiple fives, if if multiple nodes have value 5, if multiple nodes have value 5, then this function will insert new node after first node having value 5. I hope आप समझ पा रहे होंगे। पहली नोड पे ही डाल देगा ये, है ना, ऐसा नहीं कि आगे बढ़े एंड ऑन, ऑफ कोर्स। अच्छा, अब मैं आपको एक होमवर्क में दे सकता हूँ क्वेश्चन, एक बहुत अच्छा, और वो आप आई थिंक अपने आप अटेम्प्ट भी कर जाएँगे, कुछ नहीं है। होमवर्क में मैं आपको क्या कह रहा हूँ कि if, if multiple nodes have value 5, then function should insert value after last node having value 5। ठीक है, जो भी लास्ट नोड मिलेगी ना आपको 5 वैल्यू वाली, उसके बाद आपको इंसर्ट करना, शुरू वाली में नहीं करना। तो प्लीज ये मत सोचने बैठ जाना कि मैं Linked List को उल्टा उल्टा देखना शुरू कर दूँगा, उल्टा मैं देख नहीं सकता बेटा, डबली Linked List नहीं है, देखूँगा तो सीधा ही, फिर स्किप मारता मारता आगे बढ़ना चाहिए था मुझे, है ना। तो होमवर्क में मैं क्या कह रहा हूँ कि if multiple nodes have value 5, then insert new node after last 5। ठीक है, आखिरी वाला जो 5 नोड है होगा उसके बाद आपको डालना है। तो मतलब समझ में आ गया ना, जैसे ये, ये Linked List है बेटा, काम बड़ा आसान है, मैं आपको हिंट दे दूँगा, पूरा सॉल्व करूँगा ना तो बहुत टाइम लग जाएगा, और ऐसे बेटा फिर हमारा डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम खत्म ही नहीं होगा, है ना, बहुत लंबा कोर्स बन जाएगा और इसका कोई अंत ही नहीं है, इतने क्वेश्चन होते हैं बेटा डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम में, इतने क्वेश्चन हैं, अंत नहीं है। हाँ जी, तो सपोज कर लो मैंने बोल दिया कि इसकी, इस नोड की वैल्यू से 5 है, इस नोड की वैल्यू भी 5 है, है ना, तो ये, ये लास्ट 5 है ना, इसके बाद आपको नई, नई नोड डालनी है। ठीक है, इसके बाद आपको नई नोड डालनी है, मतलब let me show you with the pink colour ऐसे, तो मतलब यहाँ पे इसको ऐसे करना है और इसको ऐसे करना है, न्यू नोड जिसकी वैल्यू 2 होनी चाहिए, तो लास्ट वाले 5 के बाद डालना है। कैसे पता लगेगा आखिरी 5 आया? थोड़ा सा दिमाग लगाओ आपको पता लग जाएगा। मैं हिंट दे देता हूँ, हिंट देना मेरा जिम्मेवारी है, बाकी क्वेश्चन सॉल्व करना आपकी जिम्मेवारी है, क्योंकि ऐसे सारे क्वेश्चन कराऊँगा तो बड़ी दिक्कत होगी। हिंट देखो कितना आसान है। हम क्या करेंगे कि जैसे ही 5 मिलेगा, हम वही रुक रहे थे ना, तो आप एक लूप चलाओ और वो लूप क्या करेगी ना, पूरी Linked List को ट्रेवर्स करेगी। तो आप सीधा बोलोगे while p is not equal to null, ठीक है, क्योंकि ये, ये बात भी ध्यान रखना, p not equal to null मतलब ये, ये p होगा, पहला p इधर आएगा, फिर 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 इधर आएगा, मतलब पूरा घूमेगा वो, और जैसे जब नल हो जाएगा तो हम वहीं रुक जाएँगे, है ना। तो जब p हमारा यहाँ पे आ जाएगा नल पे तो हम रुक जाएँगे। मैं बार बार बोलता तो नल पे आ गया, नल पे आ गया, वो आप समझते होगे, मैं बार बार मेरे को रिपीट नहीं करना चाहिए, नल मीन्स नथिंग। हाँ जी, तो वहाँ पे हमारे को रुक जाना चाहिए, इसलिए मैंने लिख दिया while p is not equal to null. अच्छा, अब मैं अंदर ही अंदर ये चीज घुमाता जाऊँगा, है ना। जैसे ही p की वैल्यू मेरे को पाँच मिलेगी ना बेटा, जैसे ही मेरे को p की वैल्यू फाइव मिलेगी, p की value is equal to five मिलेगी, तो मैं एक नया पॉइंटर ले लूँगा p1 और उस, आ, उस, उसके अंदर मैं p को स्टोर करा दूँगा। तो मतलब p1 नाम का जो पॉइंटर होगा वो इस पे, इसको पॉइंट करने लग जाएगा, ठीक है। मैं सिर्फ हिंट दे रहा हूँ आपको, लॉजिक अपने आप से क्लिक हो गया होगा कि हमारे को करना क्या है। अच्छा, फिर, फिर ये लूप तो हमारी बंद होने नहीं वाली, चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। तो जब फिर वही बात है, फिर आगे चल के पी की वैल्यू पाँच मिलेगी हमारे को, है ना, पी पे वैल्यू पाँच मिलेगी, तो फिर पी वन वही बात है, पी को पॉइंट करने लग जाएगा। तो अल्टीमेटली पी वन इसको भूल जाएगा और पी वन इसको पॉइंट करने लग जाएगा। तो जब p is equal to null हो जाएगा, हम लूप से बाहर आ जाएँगे, तो finally P one will be the pointer which is pointing to the last five. बस अगर आपको ये बात समझ में आ रही है तो अब इसको लॉजिक में ढालना कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत आराम से और बहुत इजीली आप इस सबको कर जाओगे। मैं होमवर्क देके भाग रहा हूँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ऑफकोर्स इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, होता तो मैं आपको जरूर पूरा प्रोग्राम बना करके सारा शो करता, बट उस चीज की कोई जरूरत नहीं है। आप होमवर्क में ले लो, आराम से इसको करके देखना, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी परेशानी आए कमेंट सेक्शन में पूछिए, कोई ना कोई स्टूडेंट आपको रिप्लाई कर देगा। नहीं तो टेलीग्राम चैनल मेरा सब्सक्राइब करो, डिस्कॉर्ड सर्वर सब्सक्राइब करो, वहाँ पे आपको बहुत सारे स्टूडेंट्स मिल जाएँगे जो आपकी हेल्प कर देंगे, है ना। हाँ, बट मैं एक्सप्लेन करने बैठूँगा तो लेक्चर भी बहुत लंबा खींचेगा और ऑफकोर्स फिर ये जो सब्जेक्ट है वो बहुत लंबा खींच जाएगा। GATE 2024 से पहले मेरे को इसको कंप्लीट करना है, वो रह जाएगा फिर आपका, है ना। ऑफकोर्स उसके बाद अगर टाइम बचेगा तो मैं बता दूँगा, है ना। इसमें कोई बड़ी बात, बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं है बेटा। मैं इतनी देर में बोल रहा हूँ, इतनी देर में तो मैं सॉल्व भी कर देता, बट आपको थोड़ा दिमाग चलना चाहिए आपका भी, ठीक है। कोशिश करना, हो जाएगा, कुछ भी नहीं है, ऑफकोर्स नथिंग। चलो करके देख लेना इसको, ठीक है। चलो ठीक है जी, तो इतना रखते हैं इस लेक्चर में, है ना, ज्यादा लंबा खींच रहा है ये, तो यहीं से आगे नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाऊँगा और नेक्स्ट लेक्चर में आकर के मैं आपसे ये बात करूँगा, insertion before a given node having value five। तो ऑफकोर्स मैंने ऐसे मत सोचना कि सर एक लेक्चर में आपने सिर्फ एक ही क्वेश्चन कराया, लेकिन इस एक क्वेश्चन ने आपके बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर कर दिए होंगे, माइंड आपका काफी वाइड ओपन अप हो गया होगा कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है, है ना। ऑफकोर्स आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है बेटा। तो ये अगेन वही बात है, आज के लेक्चर में मैं आपको फिर ये होमवर्क में दे देता हूँ, कोशिश करना है इसको सॉल्व करने की। नेक्स्ट लेक्चर में आकर के यहीं से आगे बढ़ाऊँगा और जिस तरीके से मैं आपको बताता हूँ बिल्कुल वही तरीका फॉलो करना है। तो सबसे पहला स्टेप नंबर वन होता है बेटा कोर लॉजिक सोचो, है ना। जैसे मैंने आज के प्रोग्राम में आपको कराया, क्या कराया मैंने आपको, सबसे पहले कोर लॉजिक सोचा था और सब कुछ कर लिया था। उसके बाद स्टेप नंबर टू में बेटा होता है बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस करना, है ना। मतलब व्हाट इफ अगर पाँच वाली नोड ना मिली तो ये चल रहा है कि नहीं चल रहा, what if link list पूरी की पूरी खाली है तो चल रहा है कि नहीं चल रहा, एंड सो ऑन। ये सब बाद की बातें होती हैं। सबसे पहला काम होता है बेटा कोर लॉजिक सोचना।
ठीक है? क्योंकि अगर आप पहले बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस में घुस जाओगे तो बेटा आपका दिमाग ना इधर उधर शिफ्ट हो जाएगा, मतलब छोटी छोटी बातों में दिमाग जाएगा और कोर लॉजिक आप भूल जाओगे और दिक्कत में आ सकते हो। तो इसलिए हमेशा याद रखो, सबसे पहले जो अपना जो जड़ है, जो हार्ट है प्रोग्राम का, पहले वो बनाओ, उसके बाद बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस करो स्टेप बाय स्टेप, ताकि टेंशन ही ना आए। क्योंकि आप कोर लॉजिक बनाए बैठे होगे तो आपके दिमाग से लगभग 90% टेंशन तो जा ही चुकी होगी कि हाँ जी मेरा प्रोग्राम तो बन ही चुका है, अब बस छोटे छोटे केसेस को हैंडल करना है, वो मैं कर जाऊंगा। एक हिडन कॉन्फिडेंस आपके अंदर बिल्डअप होगा और जब वो कॉन्फिडेंस आएगा तो आप अपने आप काम भी कर जाओगे, गलती भी नहीं करोगे। लेकिन अगर आप पहले बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस की तरफ जाओगे तो फंस जाओगे। सिंपल भाषा में बात करूं बेटा, ये रियल लाइफ में भी आपको यूज करना चाहिए। कोई दुकानदार आदमी होता है, उस, वो दुकान खोलने से पहले ये सोचने लग जाए पता नहीं मेरे समोसे बिकेंगे कि नहीं बिकेंगे, तो सारी उम्र वो समोसे बनाएगा ही नहीं, है ना। तो ऐसे तो बात नहीं बनेगी ना। छोटी छोटी बातों के पीछे भागोगे तो जिंदगी में कभी तरक्की नहीं कर पाओगे। तो छोटी छोटी चीजें मत देखा करो, पहले एक, एक बड़ी पिक्चर देखो, उसके बाद देखना ना छोटी छोटी चीजें कैसे हैंडल होनी है। तो वही चीज है, पहले कोर लॉजिक करना होता है, उसके बाद बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस, जैसे मैंने अभी आपको कराया था उसी तरीके से आप इसको सोचना। एंड I hope मेरे, मेरे मैं पूरा होप कर रहा हूँ, मैं जिस तरीके से आपको पढ़ा रहा हूँ आप ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर जाएंगे। नेक्स्ट लेक्चर में आकर के आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा, ठीक है बेटा। Okay, thank you so much, bye bye. Video अच्छे लग रहे हैं प्लीज लाइक करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करना। Bye bye. Hello everyone, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है आप प्लीज़ वीडियोस को लाइक करते रहा करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर किया करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं और ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूं आप लोगों के लिए। और अगर आप मुझे डोनेशंस देना चाहते हो तो क्यूआर कोड आपको मिल जाएगा आप चैनल बैनर पे राइट हैंड साइड में ऊपर टॉप राइट में, अगर आप कंप्यूटर पे देख रहे हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मिल जाएगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके डोनेशन जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। डाउट्स की बहुत प्रॉब्लम रहती है स्टूडेंट्स को कि रियल टाइम डाउट्स हम सॉल्व नहीं कर पाते फटाफट से, जैसे चाहे आप पेड कोचिंग में हो चाहे आप फ्री पढ़ रहे हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप जहां से भी कुछ भी पढ़ रहे हो मुझे इसमें दिक्कत नहीं है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वहां पे आपके जो भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हो। बहुत ज्यादा एक्टिव ग्रुप है, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्टिव रहते हैं ग्रुप में, फटाफट से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लेकिन और अगर आप और ज्यादा मैनेज्ड वे में चलना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनेज तरीके से कि डाउट्स अलग अलग हो, हम जैसे टीओसी का अलग चैनल हो, कंपाइलर का अलग चैनल हो, डिजिटल का अलग चैनल हो एंड सो ऑन, तो अलग चैनल वाइज चैनल हमने बना रखा है। बहुत अच्छा सा डिस्कॉर्ड सर्वर हमने मेंटेन किया है, है ना, एक स्टूडेंट ने बना करके दिया था, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब कुछ फ्री है भैया ना, मैं किसी चीज के लिए पैसे चार्ज नहीं करता हूँ, everything is free of cost. Donation देना चाहते हो आप, मोस्ट welcome, आप दे सकते हो, बट ये सब चीजें मैं आप लोगों के लिए लाइफ टाइम फ्री रखूंगा। डिस्कॉर्ड सर्वर हो गया, टेलीग्राम चैनल हो गया और मेरा YouTube चैनल हो गया, everything will be free of cost. मैं अपने मुंह से कभी कुछ नहीं मांगूंगा आपसे, ठीक है। आप जो देना चाहते हो आप वो मुझे दे सकते हो। Okay, thank you so much, bye bye.